नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Jawahar Navodaya Vidyalaya ने entrance exam का admit card किया जारी। BPSC ने Headmaster बहाली परीक्षा में किया बड़ा बदलाव। Bihar में पिछले साल लक्ष्य से आधी हुई गेहूं की खरीद। मुकेश अंबानी फिर बने एशिया के सबसे धनी व्यक्ति। जीत के साथ गुजरात टॉप पर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Jawahar Navodaya Vidyalaya ने entrance exam का admit card किया जारी। अगर आपने भी Jawahar Navodaya Vidyalaya में एडमिशन लेने के लिए आवेदन भरा था तो आपके लिए अच्छी खबर है। दरअसल विद्यालय की ओर से सिलेक्शन टेस्ट के लिए admit card जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा को पास करने के बाद विद्यार्थी Jawahar Navodaya Vidyalaya की क्लास सिक्स में एडमिशन ले सकते हैं। मालूम हो कि परीक्षा उनतीस अप्रैल को सुबह साढ़े ग्यारह बजे आयोजित करवाई जाएगी, जो कि डेढ़ बजे तक चलने वाली है। वहीं इसका रिजल्ट जून महीने में जारी किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा में तीन सेक्शन से प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें मेंटल एबिलिटी, अर्थमेटिक और लैंग्वेज शामिल है। विद्यार्थी अपना admit card Jawahar Navodaya Vidyalaya की वेबसाइट navodaya dot G O V dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। Vidhansabha में BJP का भारी हंगामा, कार्यवाही दो बजे तक कर दी गई स्थगित। आज यानी कि बुधवार को Bihar Vidhansabha का अंतिम दिन है। ऐसे में आज की कार्यवाही शुरू होते ही एक बार फिर से विपक्ष के सांसदों के द्वारा जमकर हंगामा किया गया। बता दें कि इस दौरान BJP के द्वारा सरकार को Ram Navami पर हुए सासाराम और नालंदा में हुए हिंसा को लेकर घेरने की कोशिश की गई। BJP का कहना है कि Bihar में यह हिंसा सरकार की नाकामी के कारण हुई है। इसी को लेकर BJP के द्वारा सदन में जमकर हंगामा किया गया। वहीं स्पीकर ने सदन में हंगामा कर रहे BJP विधायक जीवेश मिश्रा को मार्शल आउट करने का आदेश दे दिया, जिसके बाद मार्शल के द्वारा BJP विधायक जीवेश मिश्रा को टांग कर बाहर निकाल दिया गया। वहीं स्पीकर के इस आदेश से नाराज BJP विधायक के द्वारा जमकर हंगामा किया गया, जिसको देखते हुए सदन की कार्यवाही दोपहर दो बजे तक स्थगित कर दी गई थी। BPSC ने Headmaster बहाली परीक्षा में किया बड़ा बदलाव। राज्य के अंदर हाई स्कूलों में बहाल होने वाले Headmaster की परीक्षा में Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा बड़ा बदलाव कर दिया गया है। बता दें कि इस बदलाव के तहत अब Headmaster की परीक्षा में निगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी। बता दें कि इस नियम में बदलाव होने से अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिलेगी। हालांकि अब तक इस बदलाव पर कैबिनेट की ओर से फाइनल मुहर नहीं लगाया गया है। दरअसल राज्य के उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक नियुक्ति के लिए नियमावली को संशोधित कर दी गई है। इसमें शिक्षा विभाग के बजाय BPSC के द्वारा यह तय किया गया है कि परीक्षा कैसे ली जाएगी। हालांकि परीक्षा पैटर्न तय करने में शिक्षा विभाग के साथ बैठक कर परामर्श लेने की बात जरूर कही गई है। इसके अलावा शिक्षा अनुभव में भी दो से चार साल तक की छूट दी गई है। Bihar में दो हज़ार पचास तक आ सकता है जल संकट। मौसम में हुए बदलाव से लगातार Bihar के भूजल स्तर में कमी देखी जा रही है। बता दें कि मौसम के जानकारों का कहना है कि Bihar में भूजल स्तर का मुख्य कारण भारी बारिश को सहेजने के लिए समुचित वेटलैंड का अभाव होना है। उनका मानना है कि बारिश का पानी नदियों के सहारे बह जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, कृषि रोड मैप रिपोर्ट के अनुसार Bihar में दो हज़ार एक में प्रति व्यक्ति सतही जल की उपलब्धता एक हजार पाँच सौ चौरानवे घन मीटर है, जो कि वर्ष 2017 में घटकर 1213 घन मीटर हो गई है। वहीं आने वाले वर्ष यानी कि 2025 में प्रति व्यक्ति सतही जल घटकर 1005 घन मीटर हो जाएगी और उसके बाद 2050 में यह घटकर 635 घन मीटर हो जाने की आशंका है। बता दें कि Bihar में कुल सतही जल की अनुमानित उपलब्धता 2050 में 145 बिलियन क्यूबिक मीटर होगी। Bihar की राजधानी से Goa और Durgapur के लिए शुरू होगी सीधी हवाई सेवा। Bihar के वैसे लोग जो Goa या Durgapur जाने की इच्छा रखते हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें देश के किसी और राज्य के किसी और शहर में जाकर यात्रा करना पड़ता है, उनके लिए खुशखबरी है। बता दें कि बहुत जल्दी Bihar की राजधानी पटना से Goa और Durgapur के लिए इंडिगो एयरलाइंस की ओर से सीधी हवाई सेवा की शुरुआत की जाने वाली है। मालूम हो कि पटना से Goa की सीधी हवाई सेवा की शुरुआत 22 मई 2023 से होने वाली है, तो वहीं पटना से Durgapur के लिए सीधी हवाई सेवा की शुरुआत 30 मई 2023 से शुरू होने वाली है। बता दें कि पटना से Goa जाने वाली फ्लाइट छह ई छह नौ तीन एक और छह ई छह नौ तीन दो है, जो सोमवार, शुक्रवार और रविवार को Goa के लिए उड़ान भरेगी। हालांकि समय अलग अलग होगा। वहीं पटना से Durgapur जाने वाली फ्लाइट छह ई तीन सौ पाँच है, जो सप्ताह में मंगल, गुरु और शनिवार को उड़ान भरेगी। घोड़े पर बैठकर स्कूल जाता है छठवीं का छात्र Paurav. आज के आधुनिक दौर में क्या आपने कभी सुना है कि कोई बच्चा घोड़े पर सवार होकर पढ़ने जाता है? अगर नहीं सुना तो हम आपको बता दें कि आज के इस आधुनिक दौर में भी एक बच्चा ऐसा है जो सड़क नहीं होने के कारण रोज तमाम चुनौतियों को मात देते हुए घोड़े के सहारे स्कूल पहुंचकर पढ़ाई करता है। हम जिस बच्चे की बात कर रहे हैं वह Bihar के भागलपुर जिले के नारायणपुर प्रखंड अंतर्गत नगरपाड़ा गाँव का रहने वाला है, जो बुनियादी अभ्यास विद्यालय नगरपाड़ा में कक्षा छठवीं में पढ़ता है। बता दें कि इस बच्चे का नाम Paurav कुमार है। मालूम हो कि उसके गांव से स्कूल की दूरी एक किलोमीटर है और सड़क न होने के कारण खेत खलियान बगीचे से होकर स्कूल आना जाना पड़ता है। वहीं पढ़ाई के दौरान घोड़ा स्कूल के पास मैदान में बंधा होता है। Bihar में पिछले साल लक्ष्य से आधी हुई गेहूं की खरीद। Bihar में 2023-24 के लिए गेहूं की सरकारी खरीद के लिए तारीख निर्धारित कर दी गई है। बता दें कि निर्धारित की गई तारीख के अनुसार गेहूं की खरीद 20 अप्रैल से शुरू की जाएगी, जो 31 मई तक चलेगी। बता दें कि इस वर्ष 10 लाख मीट्रिक टन गेहूं की खरीद का लक्ष्य सरकार की ओर से रखा गया है, लेकिन आंकड़े बताते हैं कि राज्य में लगातार गेहूं की खरीद में गिरावट आ रही है, जिसका कारण किसानों को कम समर्थन मूल्य मिलना है। बता दें कि बीते वर्ष यानी कि दो हजार बाईस-तेईस में सरकार की ओर से 10 लाख मीट्रिक टन गेहूं खरीदने का लक्ष्य रखा गया था, जिसमें से केवल तीन हजार पाँच सौ उन्नीस दशमलव आठ नौ मीट्रिक टन गेहूं की ही खरीद की जा सकी। वहीं दो हजार इक्कीस-बाईस में सरकार की ओर से सात लाख मीट्रिक टन गेहूं की खरीद का लक्ष्य रखा गया था, जिसमें से केवल साढ़े चार लाख टन गेहूं की खरीद की गई थी।
Bihar की राजधानी में 10 दिन में मिले 46 Kovid संक्रमित। एक बार फिर से पूरे देश में कोरोना के मामले में बढ़ोतरी देखी जा रही है। वहीं Bihar में भी कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। बता दें कि राज्य में बीते 24 घंटे में कोरोना के 9 नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद अब राज्य में पिछले 10 दिनों में कुल सक्रिय मामलों की संख्या छियालीस हो गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर सैंतालीस हजार दो सौ आठ कोरोना टेस्ट किए गए हैं, जिसमें से नौ लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, जिनमें से सबसे ज्यादा संक्रमित Bihar की राजधानी पटना से है। बता दें कि पटना से कुल सात कोरोना संक्रमित पाए गए हैं, तो वहीं बाकी बचे दो मरीज सीतामढ़ी और पूर्वी चंपारण से है। मालूम हो कि कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए Bihar में बाहर से आ रहे यात्रियों को मास्क लगाने को कहा जा रहा है। वहीं दूसरी ओर अस्पतालों में भी अलर्ट कर दिया गया है। Bihar के उद्यमियों को अब कर्ज लेने में SIDBI करेगा मदद। Bihar के उद्यमियों को अब ऋण लेने में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होने वाली है। दरअसल अब Bihar की उद्यमियों की मदद ऋण लेने में SIDBI यानी कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की ओर से की जाएगी। बता दें कि इसका शुभारंभ बीते दिन मंगलवार को बीआईए के प्रांगण में किया गया है। इस दौरान SIDBI के महाप्रबंधक अनुभा प्रसाद के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि उनके पास ग्राहकों के लिए हर तरह के ऋण उपलब्ध है, जिसमें महाप्रबंधक स्तर पर बीस करोड़ रुपए तक जबकि शाखा कार्यालय के स्तर पर पांच करोड़ रुपए तक के ऋण स्वीकृत किए जाने का अधिकार है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया है कि SIDBI के द्वारा अर्चना नामक स्कीम शुरू की गई है, जिसके माध्यम से महिलाओं को अपेक्षाकृत कम ब्याज दर और कम मार्जिन पर ऋण उपलब्ध कराई जाती है। उत्पाद विभाग की टीम पर एक बार फिर हमला। Bihar में शराब माफियाओं के द्वारा अब उत्पाद विभाग और पुलिस विभाग के पुलिसकर्मियों को अपना निशाना बनाया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला जहानाबाद जिले के घोसी थाना क्षेत्र के उबेर गांव का है। मालूम हो कि आज सुबह सुबह शराब कारोबारियों के द्वारा उत्पाद विभाग की टीम पर ईंट पत्थर से हमला किया गया, जिसमें चार पुलिसकर्मी बुरी तरह से घायल भी हो गए। इसके साथ ही शराब कारोबारियों के द्वारा उत्पाद विभाग की स्कॉर्पियो गाड़ी को भी क्षतिग्रस्त किया गया है। दरअसल उत्पाद विभाग की टीम गुप्त सूचना के आधार पर जहानाबाद जिले के घोसी थाना क्षेत्र के उबेर गांव छापेमारी को लेकर पहुंची थी और चार शराब कारोबारियों को गिरफ्तार कर अपने साथ ले जा रही थी। इसी बीच ग्रामीणों के द्वारा अचानक से पुलिस वाहन पर और पुलिस कर्मियों पर ईंट पत्थर फेंके जाने लगे। फिलहाल घायल पुलिसकर्मी का इलाज जहानाबाद सदर अस्पताल में कराया जा रहा है। Ram Navami पर हुई हिंसा को लेकर सीएम नीतीश का बयान। Bihar में Ram Navami पर हुई हिंसा को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा आज यानी कि बुधवार को Bihar की राजधानी पटना में जगजीवन राम जयंती के समारोह में संवाददाताओं से बातचीत करते हुए बिना किसी पार्टी का नाम लिए कहा गया कि Bihar के नालंदा और सासाराम में हुई हिंसा प्रायोजित है। उन्होंने कहा कि इसकी जांच चल रही है और जल्द ही सच सामने आ जाएगा। हिंसा कराकर राज्य का माहौल खराब करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। साथ ही ओवैसी जो भाजपा के एजेंट है वह जानबूझकर Bihar के बारे में भ्रामक बातें कर रहे हैं। नीतीश कुमार ने कहा कि जब हमने BJP छोड़ी थी उस दौरान ओवैसी मिलना चाहते थे, आज एक राज कर रहा है और दूसरा उनका एजेंट है।
Bihar में हिंसा को लेकर Rabri Devi का बयान। Bihar के सासाराम और नालंदा में हुए हिंसा को लेकर Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi के द्वारा BJP पर निशाना साधते हुए उन पर आरोप लगाया गया है। Rabri Devi ने आज यानी कि बुधवार को विधानमंडल में कहा कि भाजपा ही दंगा कराती है और फिर भाजपा के द्वारा ही हंगामा किया जाता है। उन्होंने कहा कि Ram Navami के मौके पर जो भी हिंसा हुई है उसके खिलाफ फिलहाल जाँच चल रही है, जाँच के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा, लेकिन भाजपा तो आज इन घटनाओं को लेकर हिंसा करती है और वह खुद दंगा भी करती है। उन्होंने कहा कि आरआरएस और भाजपा के लोग ऐसा करते हैं, इनके द्वारा ही अशांति फैलाने की कोशिश की जाती है। मुकेश अंबानी फिर बने एशिया के सबसे धनी व्यक्ति। एक बार फिर से मुकेश अंबानी का नाम एशिया के सबसे धनी व्यक्ति में जुड़ गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी बीते दिन मंगलवार को फोर्ब्स के द्वारा जारी की गई 2023 के अरबपतियों की सूची से निकालकर सामने आई है। बता दें कि सूची में मुकेश अंबानी तिरासी दशमलव चार अरब डॉलर की संपत्ति के साथ नौवें स्थान पर है। इसी के साथ मुकेश अंबानी अब दूसरे सबसे धनी भारतीय बन गए हैं। वहीं अगर गौतम अदानी की बात करें तो वो इस सूची में सैंतालीस दशमलव दो अरब डॉलर की दौलत के साथ सूची में चौबीसवें स्थान पर खिसक गए हैं। वहीं 24 जनवरी को जारी की गई सूची में अदानी 126 अरब डॉलर के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद थे। जीत के साथ गुजरात टॉप पर। आईपीएल 2023 के 16वें सीजन में सातवें मैच में बीते दिन गुजरात टाइटंस के द्वारा दिल्ली कैपिटल्स को 6 विकेट से हरा दिया गया। इसी जीत के साथ अब गुजरात पॉइंट्स टेबल पर प्लस शून्य दशमलव सात शून्य शून्य नेट रन रेट और चार पॉइंट्स के साथ पहले स्थान पर विराजमान है। वहीं दूसरे नंबर पर प्लस तीन दशमलव छह शून्य शून्य नेट रन रेट और दो पॉइंट्स के साथ राजस्थान रॉयल्स है। तीसरे नंबर पर प्लस एक दशमलव नौ आठ एक नेट रन रेट और दो पॉइंट्स के साथ रॉयल चैलेंजर बैंगलोर है। इसके अलावा चौथे नंबर पर प्लस शून्य दशमलव नौ पांच शून्य नेट रन रेट और दो पॉइंट्स के साथ लखनऊ सुपर जायंट्स है। बता दें कि इस लिस्ट में सबसे अंतिम यानी कि दसवें स्थान पर माइनस तीन दशमलव छह शून्य शून्य नेट रन रेट और शून्य पॉइंट्स के साथ सनराइजर्स हैदराबाद है। तो वहीं नौवें स्थान पर माइनस एक दशमलव नौ आठ एक नेट रन रेट और शून्य पॉइंट्स के साथ मुंबई इंडियंस विराजमान है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता, बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, शंकर मुखिया, मोहम्मद सकीर हुसैन, रवि कुमार राम, कन्हैया कुमार, सिद्धार्थ कुमार, उमेश ऋषिदेव, बंटी कुमार, नौशद अंसारी, बाबूलाल मरांडी, अभिषेक राज, कविता कुमारी, पुरुषोत्तम कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar Vidhansabha सदन में हो हंगामा होना कितना सही है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।